अस्सलाम अलेकूम आज आपके सामने गाजर के हलवे की रेसिपी शेर करने जा रहे हैं उमीद हैं आपको पसंद आएंगी फ्रेंट्स हमने गाजर के हल्वे की रेसिपी इससे पहली भी आपके सामने शेर कर चुके हैं वो तरीका दूसरा था और ये तरीका दूसरा है तो आईए देखते हैं हमने गाजर का हल्वा किस तरह बनाए गाजर का हलवा बनाने के लिए हमने एक किलो गाजर लिया है गाजरों को छील कर धो कर उसे हमने कद्दू कश कर लिया है उन्हें गैस पर एक बर्तन रख दिया है इस बर्तन के अंदर कद्दू कश किये हुए गाजरों को डाल देंगे अब इस पर ढ़कन ढ़ाग देंगे मिडियम फ्लेम पर दो मिनिट तक इसे पकाएंगे दो मिनिट हो चुके हैं अब हम ढ़कन खोल कर देखेंगे गाज़रों को अच्छे से चलाएंगे गाज़रों ने अपना पानी छोड़ना शुरू कर दिये हैं आप देख सकते हैं गाजरों में से पानी रिलीज हो रहा हैं आप बीज भीज में से चलाते जाएंगे दस मिनिट हो चुके हैं अब धक्कन खोल कर देखेंगे गाजरों का पानी सूख चुका है आप देख सकते हैं इसे अच्छे से चलाएंगे फ्रेंट्स ये एक किलो गाजर है गाजरों का पानी सुखाने के बाद तकरीबन ये 600 ग्राम हो गये हैं तो इसलिए हम इसमें 100 ग्राम शकर इस्तिमाल करेंगे इस गाजर के हलवे में हमने दूद का इस्तिमाल नहीं किया है इसलिए इस हलवे को हम शुरू से आखिर तक धीमी आज़ पर पकाएंगे धीमी आज़ पर पकाने से गाजर अच्छी तरह से गल जाएंगे पहले तो हमने 10 मिनिट तक धीमी आज़ पर गाजरों का पानी सुखाएं फिर उसके बाद 10 मिनिट तक शकर डाल कर शकर का पानी इसमें सुखाएं तो टोटल 20 मिनिट में गाजर अच्छी तरह से गल चुके हैं, अब हम इसमें मावा डालेंगे इस हलवे में हमने शकर कम डाली थी, क्योंकि हमें मीठा मावा डालना था हमने इसमें 100 ग्राम मीठा मावा डाले हैं, अब इसे अच्छे से चलाएंगे मावे को अच्छी तरह इसमें मिक्स कर दिया है, अब हम इसमें घी शामिल करेंगे गाजर का हलवा देसी घी में ज्यादा अच्छा लगता है, हमने 50 ml देसी घी डाला है इसमें, अब इसे अच्छे से चलाएंगे घी डालने के बाद हलवे का रंग बहुती ज्यादा अच्छा नजर आ रहा है, आप देख सकते हैं, हलवे में शाइनिंग आ रही है अब दो मिनिट तक इसे इसी तरह पकाएंगे, कि सारा घी हलवे में अच्छी तरह से फैल जाए दो मिनिट हो चुके हैं और हमने गैस बन कर दिया है और हलवा तयार हो चुका है, आप अपनी मर्जी के मताबिक आपको जो ड्राइफ्रोट पसंद है आप दाल सकते हैं, हम इसमें काजू, बदाम, पिस्ता और किश्मिश डालेंगे लिजे फ्रेंड्स गाजर का हलवा तयार है, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अल्ला हाफीज